Hello friend, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ शिमला मिर्च और उबले हुए अंडे से बनी एक बहुत ही बेहतरीन और यूनिक टाइप के नाश्ते की recipe लेकर आई हूँ। ये बहुत ही आसानी से और झटपट बन जाती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें शिमला मिर्च चाहिए होगा। तो यहाँ पे आप बड़े साइज़ का या फिर मीडियम साइज़ की कोई भी शिमला मिर्च ले लीजिए, बीच से कट कर लीजिए और इनके बीच में जो सीड्स हैं उनको भी हम निकाल लेंगे और इस तरह से पतले पतले स्ट्रिप में हमें काट लेना है। तो सारे शिमला मिर्च को हम पतले पतले स्ट्रिप में काट लेंगे और काटने के बाद इन्हें हम साइड में रख देंगे। एक बॉल लेंगे, उसमें हम डालेंगे ब्रेड के स्लाइसेस। तो यहाँ पे मैंने तीन ब्रेड के स्लाइसेस ले लिए हैं। अगर आपके पास बची हुई ब्रेड है तो उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बड़ी साइज़ का है तो मैं तीन ले रही हूँ, आपके छोटे हैं तो चार ले सकते हैं। इसमें थोड़ी देर पानी डाल के साइड में रख देंगे। तो ये बेटा पानी मैंने डाल दिया, अब इनको साइड में रख देंगे। अब एक अलग से बॉल लेंगे और उसमें मैंने यहाँ पे दो अंडों का यूज़ किया है। तो मैंने अंडे को पहले से बॉईल कर लिया है और इस तरह से ग्रेटर की हेल्प से सारे अंडों को हम अच्छे से ग्रेट कर लेंगे। को आप ग्रेट करना नहीं चाहते तो अंडों को बहुत ही बारीक आप चॉप करके भी इस recipe के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। अब देख लेते हैं ब्रेड को। तो यहाँ पे हमारे ब्रेड जो है अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो इनको हम अच्छे से निकाल के पानी जो इतना भी है इनका एकदम अच्छे से हाथों से के बीच में चाँप के इनका पानी हम निकाल लेंगे। और बहुत अच्छे से इनका पानी निकालना, वरना ये जो नाश्ता है वो गीला हो सकता है। तो इनको अच्छे से हमें चाँप के निकाल लेना है। तो यहाँ पे मैंने सारे ब्रेड के पानी से निकाल के अच्छे से ले लिया है। अब हम डालेंगे कुछ वेजिटेबल। तो यहाँ पे मैंने बारीक कटे हुए प्याज, हरे मिर्च और हरा धनिया यूज़ किया हुआ है। अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो आधे चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, आधे चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़े से डालेंगे चाट मसाला और नमक टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। ऊपर से डालेंगे आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी, बहुत थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे। अब इनको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। पहले मसालों को ब्रेड के साथ मिक्स करेंगे, उसके बाद हम नीचे वाले लेयर यानी कि अंडों के साथ इनको अच्छे से मिक्स करते जाएंगे। तो बहुत ही हल्के हाथों से आपको इन्हें मिक्स करना है, वरना बहुत ज़्यादा प्रेशर देने से अंडे जो है ना बहुत ज़्यादा मैशी मैशी हो जाएंगे तो वो अच्छा नहीं लगता। तो हल्के हाथों से मिक्स कर लें। तो यहाँ पे अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब मिक्सचर को लेने से पहले हाथों पे अच्छे से ऑयल लगा लें ताकि ये चिपके नहीं। और इस तरह से मिक्सचर को लेके फ्लैट करके बीच में हम क्या करेंगे, मैंने शिमला मिर्च जो कट करके रखा था उसको बीच से लेंगे और इनको बहुत ही अच्छे से चारों तरफ से कवर करते जाएंगे। तो ये हमारा नाश्ता बनके रेडी हो चुका है। इनको इसी तरीके से हम बनाते जाएंगे। अगर आप शिमला मिर्च को लंबे स्ट्रिप में नहीं काट सकते तो स्क्वायर में भी काट के इस तरह से स्क्वायर लेके इनको अच्छे से फिल कर लें तो वो स्क्वायर शेप का बन जाएगा। तो इसी तरीके से सारे नाश्ते हम बना के रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं नाश्ता बन के रेडी हो चुका है। हम इनके लिए एक स्पेशल सॉस तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है तंदूरी सॉस, जो मार्केट में बहुत ही ईज़िली अवेलेबल है। वो मैंने ले लिया एक चम्मच। एक चम्मच के करीब हम डालेंगे टमाटो केचप और एक चम्मच ही हम डालेंगे इसमें मेयोनीज़। इस तरह से बना के देखिए, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये ये सॉस। सारी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इनको हम साइड में रख देंगे। तो ये हमारा सॉस जो है बन के रेडी हो चुका है, इनको साइड में रख लेते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए हम इसकी एक स्लरी तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया एक बाउल में दो से तीन चम्मच मैदे का। आप चाहें तो यहाँ पे कॉर्नफ्लावर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वार्टर टी स्पून के करीब डालेंगे काले मिर्च का पाउडर, बहुत थोड़ा सा डालेंगे नमक और इसमें हम डालेंगे थोड़ी सी हल्दी और हरा धनिया डालेंगे। और इनको हम क्या करेंगे, थोड़े से पानी डाल के इनका एक स्लरी तैयार कर लेंगे। तो पानी हम थोड़े थोड़े डालेंगे, एक साथ नहीं डालेंगे। डालने के बाद इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद ये आपकी स्लरी जो है बनके रेडी हो चुकी है। इनकी कंसिस्टेंसी आप देख लीजिए, इस तरह से होनी चाहिए। तो अब हमको कोट करेंगे। तो ये स्लरी बन गई है और नाश्ता भी रेडी है। तो इनको हम क्या करेंगे, डिप कर लेंगे। डिप करने के बाद जिस तरह से हम फ्राई करते हैं वैसे ही करेंगे। यहाँ से मैंने पहले से ही ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया है। अब एक एक करके हम अपना नाश्ता तेल में डालेंगे। डालने के बाद एक एक करके हम इनके उलट पलट करके दोनों साइड को अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें हम पकाएंगे। पे आप देख सकते हैं नाश्ता हमारा दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब चलिए इन्हें हम फटाफट से सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने इन्हें सर्व कर लिया है अपने स्पेशल चटनी के साथ। तो आप लोग इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यह बहुत ज़्यादा आप लोगों को पसंद आने वाली है। तो चलिए मैं इन्हें आपको कट करके भी दिखा देती हूँ। तो ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगी।
आप लोग इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत मज़े की बनती हैं। आप लोग इसे शाम के नाश्ते में बना के खा सकते हैं, मेहमानों को भी खिला सकते हैं। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं और भी इसी तरीके से वीडियो आप लोग के लिए लेकर आती रहूँ। Thanks for watching.